किसी मशीन में हम जैसा भी इंधन डालते हैं, वो इंधन असरदार तब ही होगा, जब वो आसानी से जलेगा, कारों में जैसा पेट्रोल डाला जाता है, वो अलग होता है, ट्रैक्टर में अलग पेट्रोल डाला जाता है, रेसकार में अलग, हवाई जहाज में अलग, फर्क ये है, कि कुछ पेट्रोल आसानी से जलते हैं, तो आप अच्छे से जानते हैं, सबसे आसानी से पचने वाला भोजन फल है, पाचन का अर्थ है जट रागनी, यानि पाचक आग, ये आग सबसे अच्छे से तभी जलेगी, जब फल खाये जाएंगे, सिर्फ वे लोग जो जड़ता में खुश हैं, यानि एक हिस्सा मृत होने पर वे खुश हैं, इसे मजाक न समझें, ऐसे कई लोग हैं, दुर्भागे से कई लोग सुस्ती और जड़ता का आनंद लेते हैं, यानि उन्हें जीवन ने छुआ नहीं हैं, तो सोना, नशा करना, अधिक खाना और बस लेट जाना, जीवन में जीवित, सक्रिय और गती शील रहने से बहतर लगता है, तो सिर्फ ऐसे व्यक्ति के लिए फल से समस्या हो सकती है, क्योंकि फल आपको सतर्क और जागरत रखेगा, या आपको नशा नहीं देगा, वशर्ते की ये सड़ न जाए, तो इसमें वो गुण भी है, आपको बस रुखना होगा, जागरुकता के उंचे स्तरों से भी व्यक्ति आनंद और नशे के चरम और गहरे आनंद को जान सकता है, पर आपका सवाल है, मैं सामान्य होकर भी फल खा सकता हूं? या मैं फल खा कर भी नॉमल हो सकता हूं? आप जानते हैं, आदम ने भी फल खा कर शुरुवात की थी? तो फल के बारे में हमें समझना चाहिए, कि फल ऐसी चीज है जिसे प्रकृती खुद भोजन बनाना चाहती है, यानि ज्यादतर फल जो आप देखते हैं, मान लीजे कि आम या सेब, माई का महीना होने के कारण मैं सेब की बात नहीं करूँगा, मैं आम की बात करूँगा, बीज आम का महत्वपून हिस्सा है, गूदा सिर्फ एक आकर्शन है, ताकि जानवर और पक्षी इसे खाएं और बीज कहीं बहुत दूर छोड़ाएं, तो फल शरीर के लिए चमतकार कर सकते हैं, फलों का परियाप्त सेवन प्रणाली के लिए बहुत कुछ कर सकता है, कोई भी व्यक्ति बहुत जिवन्त और सक्रिय बन सकता है, चाहें आपकी जीवन्शैली कुछ भी हो, पर अगर आप महनत का काम कर रही हैं, मान लीजे के आप बहार खुदाई कर रही हैं हर रोज शारीर एक रूप से, मशीन से नहीं, आप खुद खुदाई और बहुत महनत का काम कर रही हैं, तो फल खाकर आपको हर दो घंटे में भूख लगेगी, क्योंकि आप सीमित मात्रा ही खा सकते हैं, पर ये जल्दी पचता है और पेट खाली हो जाता है, जब तक आप जागरुकता के एक स्तरपर नहीं आ जाते, जहां आप खाली पेट रह पाएं और फिर भी उर्जा बान रहें, क्योंकि भूख यानि उर्जा का कम होना, जैसे आपकी बैटरी खत्म हो रही है, इसलिए खाना जरूरी है, लेकिन आज काफी लोग या ज्यादतर लोग मैं कहूंगा, जब उनका पेट थोड़ा खाली होता है, तो उनका खाने का मन करता है, इससे बाहर निकलने के लिए आपको थोड़ी जागरुकता की जरूरत है, कि आप खाली पेट रहकर भी ठीक रहें, क्योंकि आप में उर्जा होगी, जब उर्जा कम होने लगे, तब आप खाएं, तो यदि आप सिर्फ फल खाएंगे, तो आपको दोपहर के भोजन में थोड़ा जादा समय बिता कर धीरे धीरे खाना होगा, ताकि आप काफी फल खा सके, क्योंकि थोड़ा खा कर पेट भरा महसूस होगा, क्योंकि फल मीठा होता है, तो रुक रुक कर धीरे धीरे खाना होगा, हमारे अंदर एक बायो क्लॉक भी है मान लीजिए आपका सामान्य पका हुआ खाना खाने में आप 10-12 मिनिट लेते हैं तो फल खाते हुए भी 10-12 मिनिट में आपका शरीर कहेगा काफी हो गया तो आपको सचेत रूप से ज्यादा खाना होगा क्योंकि ये सिर्फ समय का ध्यान रख रहा है ये पेट के भर जाने को नहीं देख रहा तो 10-12 मिनिट के बाद लगता है पेट भर गया तो ज्यादा समय लेकर ज्यादा खाना होगा पर अगर आप सिर्फ फल खा रहे हैं और बहुत महनत कर रहे हैं तो ये महत्वपून है कि आप दिन में 3 बार खाएं जो आप में से ज्याद अतर शायद कर ही रहे हैं तो दिन में 3 बार अगर आप 6 या 8 घंटे सो रहे हैं तो बाकी के 16 से 18 घंटे तीन बार खाना काफी है अगर आप फल खा रहे होँ तो पर पेट दो घंटे में खाली महसूस होगा तो आपको उच्च उर्जा पर खाली पेट के साथ रहने की आदत डालनी होगी तब ही आपका दिमाग सबसे अच्छा काम करता है तब ही आप एक इनसान के रूप में सबसे अच्छा काम करते हैं यह आपके लिए अच्छा होगा तो अगर आप अपनी दिमागी शक्ती और शारीरिक गतिवधी का उपयोग करना चाहते हैं तो यह बिलकुल काम करेगा हमें यह देखना चाहिए कि आप कैसे फलों के संपर्क में हैं और मौसमी रूप से विभिन प्रकार के भल होते हैं यह बहुत ही अविश्वसनी कि किसी समय पर भूमी जैसे फल पैदा करती है वही सिस्टम के लिए सबसे अच्छे होते हैं इस बारे में काफी रिसर्च हुई है कैसे उन मौसमों में जब ठंड होती है जब गर्मी होती है जब नमी जादा होती है सही प्रकार का फल धर्ती से निकलता है यदि आप उस जगा के फल खा रहे हैं पर अब आप न्यूजिलेंड से आए फल खा रहे हैं ये अलग बात है अगर आप आसपास की भूमी के फल खाएंगे तो आप देखेंगे कि सही मौसम में आपको सही फल मिल रहा है तब वही फल खाना सबसे अच्छा है सबसे बढ़कर ये परियावरण के लिए बहुत ही अच्छा है अभी हम एक अभियान चला रहे हैं कि सभी कम से कम 30 प्रतिशत सिर्फ फल खाएं यानि आपके आहार का कम से कम 30 प्रतिशत फल हो जाए क्योंकि अगर आपके भोजन का 30 प्रतिशत पेड़ से आता है जोती गई भूमी और फसल से नहीं तो परियावरन के स्तर पर ये बहुत बड़ा बदलाव लाएगा और अगर आप काफी मांस खाने की जगा फल खाने की कोशिश कर रहे हैं तो शायद आपको लगेगा कि आपने कुछ नहीं खाया है क्यूंकि आपको बहुत भारी भोजन खाकर प्रिथवी पर गिरनी की आदत है आसानी से पचने वाला भोजन सबसे अच्छा है हमारे पेट में फल ही सबसे तेज पचते हैं यानि कम से कम कच्रा, सिस्टम पर कम से कम भोज, सिस्टम में कम से कम तनाव तो इससे जरूर बड़ा अंतर पड़ेगा मैं ऐसे व्यक्ति को जानता हूँ जिसने लगभग एक हजार आठ दिन सिर्फ संत्रे खाये इस महिला ने एक हजार आठ दिनों तक सिर्फ संत्रा खाया शुरुवात में उसे कई बीमारियां थी उसे मधुमे, उच्च रक्त चाप और मुझे नहीं पता क्या-क्या था मुझे बिमारियों की सूची बताई गई थी थाइरोईड, गंभीर थाइरोईड के मुद्दे, अधिक वजन एक हजार आठ दिनों तक सिर्फ संत्रे खाकर बीस साल जवान, शक्ती से भरपूर और स्वस्त महसूस करने लगी एक व्यक्ती नहीं ऐसा किया, क्रिपया सिर्फ संत्रे न खाएं, संत्रे कम पढ़ जाएंगे या कम से कम फ्लॉरिडा चले जाएं हाँ भल एक अध्भुद बदलाव लाएंगे विशेश रूप से आज की दुनिया में ये बहुत जरूरी है क्योंकि हम एक इनसान को महत्व देते हैं कारिक शित्रों में इनसान का उनकी दिमागी शक्ती की वज़े से महत्व है न कि उनकी ताकत की वज़े से अगर आप पहलवान न हों तो ठीक है तो इसके लिए फल से जरूर बहुत बड़ा बदलाव आएगा और परियावरन के स्तर पर ये सबसे समझदार चीज है फल और मांस के बीच एक व्यक्ती के जीवत रहने के लिए मान लीजे कि आपको सिर्फ मांस पर जीवत रहना है तो अनुमान है कि एक व्यक्ती के लिए एक साल का मांस पैदा करने के लिए 15,000 लीटर पानी चाहिए और फलों का आहार हो तो 300 लीटर पानी चाहिए आपको ऐसा करना चाहिए सभी नदियां फिर बहने लगेंगे